नमस्कार, मानसिक प्रताड़ना के संबंध में हम बात कर रहे हैं, कब मानसिक प्रताड़ना होती है, कब मानसिक प्रताड़ना नहीं होती है, और जो संबंधित हाई कोर्ट या रेलेवेंट सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट्स हैं उनके बारे में भी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। ऐसा ही एक जजमेंट है A Venkat Raman versus G Lakshmi का जजमेंट, जो कि 2007 volume 1 M L J page number 698 में दिया गया। इस जजमेंट में क्या हुआ, दो शादी जो पत्नी की थी वो खराब हो गई और दो शादी होने के बाद में तीसरी शादी होती है हस्बैंड के साथ में। जब ये जो प्रेजेंट हस्बैंड है उसके ऊपर पत्नी आरोप लगाती है कि वो क्रुएलिटी करता है, मानसिक प्रताड़ना करता है, और बेसलेस निराधार आरोप भी ऐसे लगाए कि पति उसके ऊपर ऐसा डाउट करता है या पति उसके ऊपर ऐसे आरोप लगाता है कि उसके ही बेटे के साथ में उसके संबंध हैं। इस बात के कोई सबूत नहीं थे, लेकिन ऐसा उसने आरोप लगाए। दूसरी बात, पत्नी ने अपने पति के ऊपर यह भी आरोप लगाए कि पति की जो दूसरी पत्नी थी उसकी डेथ हो गई, वो ख़त्म हो गई, और उसके मरने का पीछे भी जो उसका हस्बैंड है उसका ही हाथ है, उसकी वजह से उसकी डेथ हो गई। इस बात के भी कोई सबूत नहीं थे। डिस्पाइट द फैक्ट कि जो पति पत्नी जिसकी डेथ हो गई, जिसके ऊपर वो आरोप लगा रही है, उन्होंने अपने 30 साल की ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजारी थी साथ में। अब ये भी बात थी कि जो पत्नी की डेथ हुई थी, कोर्ट के सामने ऑन रिकॉर्ड ये बात आई कि कार्डियक अरेस्ट मतलब हार्ट अटैक की वजह से, दिल का दौरा पड़ने की वजह से उसकी पत्नी की डेथ हुई थी। लेकिन यहाँ पर जो नई इसकी पत्नी आई है वो आरोप क्या लगा रही है? पहला आरोप तो ये कि उसके बेटे के साथ में ही उसके नाजायज़ संबंध है, ऐसा आरोप पति लगा रहा है, ऐसा उसने कहा, उसकी पत्नी ने। और साथ ही साथ यह भी कहा कि जो उसकी दूसरी पत्नी थी उसकी जो डेथ हुई है वो कार्डियक अरेस्ट की वजह से नहीं हुई है, वो पिटिशनर रिस्पोंडेंट की वजह से हुई है, यानी पति की वजह से, जो प्रेजेंट अभी उसका पति है। थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है लेकिन ज़रा समझिए, ये तीसरी पत्नी की मैं बात कर रहा हूँ। ये इस प्रकार के आरोप अपने पति के खिलाफ लगाती थी। कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने यह कहा कि झूठे आरोप लगाना भी, निराधार आरोप लगाना भी, और जब इस प्रकार के आरोप को कोर्ट में साबित ना किया जा सके उसे भी मानसिक प्रताड़ना में सम्मिलित किया जाएगा, मिलाया जाएगा, और इस कारण से पति को तलाक दिया, पत्नी से छुटकारा दिया। ये जो केस है A Viswanathan versus G Lakshmi at the rate Sita का केस है, 2007 volume 1 M L J page number 698। झूठे आरोप लगाना, साबित ना कर पाना, और ये मानसिक प्रताड़ना बन जाएगा। ऐसे और भी मैंने आपको जजमेंट्स बताए जहां पर पत्नी अपने पति के साथ में मानसिक प्रताड़ना करती थी, उसके कॉलीग्स के सामने उसे बेइज्जत करती थी, मोटा हाथी कहती थी, या अभद्र गालियों का इस्तेमाल करती थी उसकी माँ के प्रति, या ऐसा कहती थी कि उसके खुद के घर वालों के साथ में ही कुछ सेक्सुअल फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं, रिलेशनशिप, तो ये सारी चीज़ें क्या हो जाती है, ये मानसिक प्रताड़ना है। और यदि इन झूठे आरोपों को साबित ना किया जा सके तो परिस्थिति विकट और गंभीर बन सकती है और ये आपको तलाक तक के दहलीज पर लेकर के जा सकती है। आपको जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। साथ ही कोई प्रश्न है आप मुझे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर दीजिए, मैं कोशिश करूंगा आपके प्रश्न के जवाब देने के लिए। इसके साथ ही अगर मुझे डायरेक्टली आप बात करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके आपकी और मेरी हो जाएगी बात। आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें। साथ ही जो आपने महत्वपूर्ण समय अब तक का मुझे अपना दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद।